In a very very major development finally हमारे बहत्तर हज़ार करोड़ रुपए के great nicobar project को अब फाइनल अप्रूवल मिल चुका है। जो भी ये अड़चने, जो भी ये मुसीबतें ये वाला प्रोजेक्ट फेस कर रहा था, particularly with respect to environmental clearances, वो सारी की सारी क्लियरेंसेस भी अब दोस्तों इस प्रोजेक्ट को यहाँ पर मिल चुकी हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आज से दो दिन पहले खबर सामने आई, Great Nicobar transshipment port government finalises the DPR, यानी कि डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है वो फाइनलाइज हो चुकी है एंड कुछ ही महीनों में इसकी जो फॉर्मल कंस्ट्रक्शन है वो भी यहाँ पे शुरू होने वाली है। एंड रही बात NGT की, तो NGT के द्वारा एक एचपीसी हाई पावर्ड कमेटी को स्थापित किया गया था, जिसने कि ये कंक्लूजन दे दी है कि ये वाला जो ट्रांसशिपमेंट पोर्ट का प्रोजेक्ट है, this does not fall in the island coastal regulation zone 1A, जहां पर पोर्ट्स प्रोहिबिटेड होते हैं, बल्कि ये 1B वाले एरिया में आता है जहां पर कि आपके जो पोर्ट्स हैं उनको परमिट किया जाता है। नाउ ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी जीत है फॉर India, because दोस्तों यही वाला प्रोजेक्ट आज से डेढ़ दो महीने पहले, इनफैक्ट पिछले छः सात महीनों से बहुत दिक्कतों से गुजर रहा था। पिछले डेढ़ दो महीने से प्रॉब्लम्स काफ़ी बढ़ चुकी थी। ऑपोजिशन के द्वारा भी मांग करी जा रही थी कि इस प्रोजेक्ट को वापस लिया जाए, इसको यहाँ पे खारिज किया जाए। इवन जो आईएएस लॉबी है वो भी इसका समर्थन कर रही थी ऑपोजिशन का कि ये प्रोजेक्ट यहाँ पे नहीं होना चाहिए। लेकिन दोस्तों फाइनली अब हमारी NGT के द्वारा Clearance को दे दिया गया है और अब इस प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन जो है वो शुरू होने वाली है। बात करेंगे ब्रीफली इस प्रोजेक्ट के बारे में, समझा जाएगा कैसे ये हमारे लिए इकोनॉमिकली बहुत बड़ा बेनिफिशियल प्रोजेक्ट होने वाला है एंड ऑल्सो जियोपॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रोजेक्ट के हमें क्या-क्या फ़ायदे होंगे उसको भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा कि हमारे Unacademy के ऑफलाइन Centres अब नई दिल्ली के करोलबाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के Prayagraj में आ चुके हैं। इन सभी ऑफलाइन Centres में हम लोग आपके लिए comprehensive GS courses along with test series, current affairs coverage and CSAT essay writing जैसी सारी क्लासेस अवेलेबल करवा रहे हैं। आपको कोई भी डाउट है, किसी प्रकार की मेंटरशिप की आवश्यकता है, तो आप लोग नीचे दिए गए इस फ़ोन नंबर पे फ़ोन कर सकते हैं या फिर सेंटर को जाके विजिट भी कर सकते हैं। ऑल्सो अगर आप घर बैठ के अपनी एक तैयारी को शुरू करना चाहते हैं और फ्री study material प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग हमारी Unacademy ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। All right, very very quickly आपको बता दूं, सो हमारा जो andaman and nicobar island का ग्रुप है उसमें हमें कुल मिला के सेवन मेजर आइलैंड्स देखने को मिलते हैं। इन सेवन मेजर आइलैंड्स में जो हमारा सदर्न मोस्ट आइलैंड है, जिसको हम लोग ग्रेट निकोबार का आइलैंड बोलते हैं, वहीं पर गवर्नमेंट ऑफ India के द्वारा पिछले साल की बात है बहत्तर हज़ार करोड़ के इस प्रोजेक्ट को बेसिकली प्रस्तावित किया गया था। इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में गवर्नमेंट ने प्रस्ताव में चार चीज़ों का जिक्र किया था। पहले इन्होंने कहा कि एक इंटरनेशनल लेवल का कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल यहाँ पे बनाया जाएगा, यानी कि एक पोर्ट, एक बंदरगाह बनाया जाएगा जहाँ पर जो दुनिया के सबसे बड़े-बड़े जहाज़ होते हैं वो भी आकर के यहाँ पे डॉक कर पाएंगे। नंबर दो पे एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाएगा, साथ में जो यहाँ पे इनमें काम करेंगे उन लोगों के लिए एक टाउनशिप बनाई जाएगी एंड उसके बाद एक साढ़े चार सौ एम वी ए का गैस और सोलर पावर प्लांट है जो कि इसी पर्टिकुलर एरिया में बनाया जाएगा। इसकी लोकेशन को आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा का पूरा आपके सामने great nicobar island है, इसको जूम इन किया हुआ है एंड इसको और जूम इन करेंगे तो आपको ये छोटे-छोटे अक्षर दिख रहे होंगे। नंबर वन पे पोर्ट आएगा, नंबर टू पे एयरपोर्ट आएगा, नंबर थ्री पे दोस्तों टाउनशिप आएगी एंड नंबर फोर वाले एरिया में सोलर पावर प्लांट यहाँ पे प्लान किया गया है। लेकिन जैसे ही इस प्रोजेक्ट को अनाउंस किया गया, पिछले साल आई थिंक अप्रैल या मई के आसपास की बात है, इसको अनाउंस किया गया था एंड दो तीन महीने बाद ही इसकी जो प्रॉब्लम्स थी वो शुरू हो गई। सबसे पहली प्रॉब्लम एनवायरमेंटल क्लियरेंसेस को लेकर कहा गया था कि ये ग्रेट निकोबार के एरिया में एक सौ तीस स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में जो बहुत सारे यहाँ पे पेड़ हैं वो काटे जाएंगे, लगभग दस लाख पेड़ हैं जो कि यहाँ पर काटे जाएंगे इस प्रोजेक्ट के लिए और इसकी वजह से बहुत सारे अलग-अलग एरिया से इस प्रोजेक्ट के खिलाफ याचिकाओं को दर्ज करवाया गया जो कि कुछ कोर्ट्स में चली गई एंड कुछ कुछ यहाँ पे याचिकाएं NGT में भी देखने को मिली। इतना ही नहीं, इस पूरे की पूरे प्रोजेक्ट के चलते बहुत सारे जो लोकलाइट्स थे andaman and nicobar island ग्रुप के, उनके द्वारा भी इसके खिलाफ प्रोटेस्ट को एक तरीके से शुरू किया गया था। एंड इस साल, इस साल जस्ट आज से दो महीने पहले जून दो हज़ार चौबीस में ऑपोजिशन पार्टीज के द्वारा भी कहा गया कि इस निकोबार इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का जो भी क्लियरेंसेस दिए गए हैं इसको यहाँ पे विड्रॉल किया जाए। लेकिन दोस्तों सडनली आज हम देखते हैं कि फाइनली अब जितने भी क्लियरेंसेस थे वो यहाँ पे दे दिए गए हैं। आपके सामने है पाँच अगस्त की खबर है, द ट्रांसशिपमेंट पोर्ट गवर्नमेंट ने डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट जिसको डीपीआर कहा जाता है इसको फाइनलाइज कर दिया है एंड NGT के द्वारा एक हाई पावर्ड कमेटी को यहाँ पे स्थापित किया गया था।
जिन्होंने अपनी रिपोर्ट के कंक्लूजन में ये लिखा है कि ये वाला जो प्रस्तावित ट्रांसशिपमेंट पोर्ट प्रोजेक्ट है ये प्रोहिबिटेड एरिया में नहीं बल्कि परमिटेड एरिया में देखने को मिलता है, इसलिए इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। This is also the first time कि NGT के द्वारा अपनी जो फाइंडिंग्स हैं, जो ये हाई पावर्ड कमेटी की फाइंडिंग्स हैं, इनको पब्लिक डोमेन में रखा गया है, जिससे कि पब्लिक भी इसको अब स्क्रूटिनाइज कर सकती है। एंड वेरी इंटरेस्टिंगली, इस खबर को आए को दो दिन हो गए हैं, लेकिन किसी के द्वारा इसको लेकर कोई भी सवाल अब नहीं उठाया गया है। गवर्नमेंट ने बोल दिया है कि कुछ ही महीनों में इसकी जो कंस्ट्रक्शन है इसको हम लोग शुरू करने वाले हैं। एंड साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि मोस्टली इसकी जो पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन है ये एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप यानी कि पीपीपी मॉडल के आधार पर इस प्रोजेक्ट को हम लोग बनाने वाले हैं। इसमें बल्कि दस ग्यारह भारत की कंपनीज हैं जिसमें कि जेएसडब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर हुई, Afcons inter infrastructure, Larsen and Toubro L N T जिसको हम कहते हैं, ऐसी कंपनियां भी हैं जो कि इस प्रोजेक्ट को बनाने में अपना इंटरेस्ट यहाँ पे सामने पेश कर चुकी हैं। कौन बनाएगा वो तो अभी डिसाइड होना बाकी है, लेकिन ये सारी की सारी कंपनीज यहाँ पे अपना इंटरेस्ट पहले से ही सामने रख चुकी हैं। नाउ इसके इकोनॉमिक बेनिफिट्स क्या होंगे, सबसे पहले तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए। बेसिकली प्रॉब्लम क्या होती है, India के पास अभी तक कोई भी ऐसा बंदरगाह नहीं है जहाँ पर जो बड़े-बड़े जहाज़ हैं वो आकर के डॉक कर सकें। हमारा एक बंदरगाह है जो कि केरला में, जो कि ऑलमोस्ट वहाँ पे काम हो चुका है, इनफैक्ट वहाँ पर काम का शुरू भी हो चुका है, that is the Vizhinjam port, वहाँ पर अब काम काज शुरू हो चुका है। लेकिन उसके अलावा India में कोई भी और पोर्ट नहीं था, और जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्या होती थी, जो बड़े-बड़े जहाज़ों में माल आता था, सामान आता था, उसको या तो जाना पड़ता था श्रीलंका के कोलंबो पोर्ट में, या उसको सिंगापुर के पोर्ट में जाना पड़ता था, या मलेशिया का एक क्लांग पोर्ट है उसको वहाँ जाना पड़ता था। वहाँ से वो जो छोटे-छोटे जहाज़ों में सामान उसको डालते थे, ट्रांसफ़र करते थे, एंड then वो सामान भारत तक आया करता था। तो पहली बात तो ये वाली प्रॉब्लम इससे सॉल्व हो जाएगी, कंप्लीटली एलिमिनेट हो जाएगी। और हमारा जो 75% ऑफ India's ट्रांसशिप्ड कार्गो है वो इन्हीं तीन पोर्ट्स के थ्रू India तक पहुंचता था, लेकिन अब वो प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलेगी। ये सबसे बड़ा बेनिफिट इसका होने वाला है, क्योंकि इसमें जब ये प्रोजेक्ट कंप्लीटली रेडी हो जाएगा तो ये 16 मिलियन कंटेनर्स को एक साल में हैंडल करने की क्षमता बेसिकली रखने वाला है। आज से चार साल में जो इसका पहला चरण तैयार हो जाएगा, केवल उस पहले चरण में ही ये चार मिलियन कंटेनर्स को हैंडल करने की क्षमता तभी से रखना शुरू कर देगा। लेकिन दोस्तों, इस प्रोजेक्ट का इकोनॉमिक बेनिफिट के साथ-साथ एक बहुत बड़ा जियोपॉलिटिकल बेनिफिट भी है। अगर आप इस एरिया को ध्यान से देखेंगे, अंडमान निकोबार के जो आइलैंड्स हैं वो कुछ इस तरीके से हमें यहाँ देखने को मिलते हैं। द प्रॉब्लम इज़ कि इंडो पैसिफिक के एरिया में चाइना के द्वारा अपनी जो इन्फ्लुएंस कह लीजिए, अपना जो स्प्रेड कह लीजिए, अपनी प्रेजेंस कह लीजिए, वो बहुत ज़्यादा फैला दी गई है। सबसे पहले म्यांमार के जस्ट नीचे हम हमें यहाँ से अंडमान से मात्र 200 किलोमीटर की दूरी पर देखने को मिलता है कोको आइलैंड्स, वहाँ पर चाइना की हमें मिलिट्री प्रेजेंस देखने को मिलती है। उसके बाद यहाँ पर मलक्का में भी हमें चाइना की प्रेजेंस देखने को मिलती है और इन चोक पॉइंट्स के आसपास चाइना आम तौर पे अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को बना के रखती ही रखती है। और इसीलिए यहाँ पर जो हम लोग इतना भारी भरकम इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल सदर्न टिप पे लेकर आ रहे हैं, इसका मेन रीज़न यही है कि हम लोग चाइना को मिलिटरीली काउंटर कर सकें। हमारे पास पोटेंशियल था, अवेलेबल जगह थी, लेकिन हमने उसके ऊपर कैपिटलाइज नहीं किया था। आज फाइनली हम उस पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर कैपिटलाइज करने जा रहे हैं। So yes, this is a very very aggressive step जो कि फाइनली भारत के द्वारा अब दोस्तों ले लिया गया है। हालांकि प्रोजेक्ट को अप्रूवल मिल चुका है, लेकिन एग्जीक्यूशन पे टाइम पे आई स्टिल फील कि ये बहुत ही सेंसिटिव इशू है। बायोडाइवर्सिटी, एनवायरनमेंट, स्पेशली वहाँ पे लोकल जो ट्राइब्स रहती हैं जो कि पीवीटीजीज हैं, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स की कैटेगरी में आती हैं, the government should take care of them. And यहाँ पर एनवायरनमेंट की बात करूँ तो उसी एरिया में दोस्तों हमें गलाथिया बे की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलती है, जहाँ पर हमें जायंट लेदर बैक टर्टल्स की जो नेस्टिंग साइट है वो देखने को मिलती है। So the government must make sure कि जो भी यहाँ पे विकास हो रहा है उसके चलते बायोडाइवर्सिटी या एनवायरनमेंट के साथ किसी प्रकार का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रहा है। बाकी आप लोग जो भी सोचते हैं हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned and.